Hello friends, welcome to Hind study. अगर आपको भाग करना नहीं आता है तो यहाँ से आप बिल्कुल सीख जाएंगे, और आता भी है तो भी आपको यह वीडियो देखना चाहिए, क्योंकि हम प्रैक्टिस करेंगे कि भाग को हम कैसे करें। हर दफ़े आपको प्रैक्टिस मैथ की करनी चाहिए। तो देखिएगा यहाँ पर हमें क्या दिया गया है, तेरह से भाग देना है हमें बाईस, तैंतीस और चवालीस। यहाँ पर संख्या लिखी है, इसमें हमें तेरह से भाग देना है। सबसे पहले आपको यहाँ पर देखना है तेरह है और यहाँ पर देखना है इन दो अंकों को। अगर हम एक अंक लेंगे तो भाग नहीं जाएगा, क्योंकि दो अंक हमें लेना होगा, क्योंकि हमें तेरह से बड़ी संख्या यहाँ पर लेनी है। ठीक है, तो हम क्या करेंगे, तेरह में अगर हम इसका भाग करें, कितना पहाड़ा पढ़ें कि बाईस से अधिक ना हो, तो तेरह का पहाड़ा हम पढ़ेंगे तेरह एकम तेरह, तेरह दूनी छब्बीस, तो छब्बीस अधिक हो जाएगा, ये तो बाईस है। तो हम क्या करेंगे, एक ही बार इसका पहाड़ा पढ़ेंगे और तेरह एकम तेरह यहाँ लिख लेंगे। तेरह का एक में गुणा किया तो कितना आएगा, तेरह, यहाँ पर लिख लिया। अब हम क्या करेंगे, इसको घटाएंगे। तो हम जानते हैं अगर बाईस में से या फिर आप बाईस में से तेरह को घटाएंगे तो कितना आएगा, नौ आएगा। ठीक है, तो यहाँ पर बचेगा जीरो, क्योंकि यहाँ पर एक हो जाएगा और एक में से एक जाएगा तो जीरो। ठीक है, अब आपको क्या करना है, आगे जो भी संख्या है उसको यहाँ पर रख लेना है, यानी उतारा ले लेना है। ठीक है, अब देखिएगा यहाँ पर कितना हुआ, तिरानवे। तो हम क्या करेंगे, तेरह का पहाड़ा तिरानवे से अधिक ना हो ऐसा पढ़ना है। तो तेरह एकम तेरह, तेरह दूनी छब्बीस, तेरह तिया उनतालीस, तेरह चौको बावन, तेरह पच्चीस पैंसठ, तेछिंग अठहत्तर, तेरह साते इक्यानवे। तो यहाँ पर देखें, यहाँ पर तिरानवे है तो सात बार में यह भाग जो है वह चला जाएगा, यहाँ पर आएगा इक्यानवे। देखिए आपको इससे अधिक ना हो वहाँ तक पहाड़ा पढ़ते रहना है। ठीक है, तो अब हम इसको घटाएंगे, तीन में से एक जाएगा तो दो और नौ में से नौ जाएगा तो जीरो। ठीक है, अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर देखिए अगली जो भी संख्या है उसको फिर से हमें उतारा ले लेना है। यहाँ पर हमने उसको उतारा लिया। अब देखिएगा यहाँ पर हो गया तेईस। अब तेईस में हम तेरह का भाग करेंगे तो तेरह का भाग कैसे करना है, आपको पहाड़ा पढ़ना है, तेरह एकम तेरह, तो तेरह दूनी छब्बीस अधिक हो जाएगा, तो तेरह एकम तेरह यानी एक ही बार जाएगा, तो तेरह फिर आपको यहाँ पर रख देना है और आपको यहाँ पर घटा लेना है। तीन में से तीन गया जीरो और दो में से एक गया तो यहाँ पर दस हो गया शेष में, यानी कि घटाने पर दस आया। ठीक है, अब आपको अगली संख्या देखनी है, यहाँ पर आपको वह संख्या लिख लेनी है। अब फिर करना है एक सौ चार हो गया यहाँ पर। अब आपको तेरह का पहाड़ा पढ़ना है एक सौ चार से जो कि अधिक ना हो, तो तेरह सात इक्यानवे अभी हमने पढ़ा था, तेरह सात इक्यानवे, तेरह अट्ठे एक सौ तेरह अट्ठे एक सौ चार ही होता है, ठीक है। तो आठ बार में यह जो है वह भाग जाएगा इसमें, ठीक है। तो यहाँ पर इसे हम घटाएंगे, जीरो, चार में से चार गया जीरो और जीरो में से जीरो गया जीरो, एक में से एक गया जीरो, ठीक है। अब हमें देखना है क्या है, आगे जो भी संख्या है उसको यहाँ पर आपको रख लेना है। अब देखना है यह संख्या तेरह सौ जो है वह छोटी है तो यही हमारा शेष हो जाएगा, ठीक है। अब इसमें भाग नहीं जाएगा तो यहाँ पर हम लिख देंगे शेष और हमारा भाग हो गया, ठीक है। तो यहाँ पर भागफल सत्रह सौ अठारह आया और आसानी से हमने इस भाग को करना सीखा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में दोस्तों। चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें और आप किस क्लास से हैं ये भी कमेंट करें और आप किस टॉपिक पर वीडियो चाहते हैं ये भी आप कमेंट कर सकते हैं। Thanks for watching.